नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल IAS ANALYSIS में। मध्यकालीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत आज हम लोग बात करेंगे लेक्चर नंबर 23 के अंतर्गत इस विजयनगर साम्राज्य की। तो लास्ट क्लास हम लोगों ने पूरी तरीके से विजयनगर साम्राज्य का पतन करा दिया था, लेकिन वही विजयनगर साम्राज्य देखिए 300 सालों से अधिक जो चला, तो उसके पीछे कारण क्या था? तो सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे जो कारण होता है उसका प्रशासन, क्योंकि प्रशासन जो है देखिए किसी भी राज्य व्यवस्था को लेके बहुत यहाँ पे अहम रोल प्ले करता है। इसको आप अशोक के प्रशासनिक नीति से समझ सकते हैं, उसके धर्म के माध्यम से, दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत समझ सकते हैं। आगे चल के जब मुगल भी सब आएगा वहाँ पे, तो वहाँ पे भी आपको दिखाई देगा मनसबदारी व्यवस्था वगैरह, जैसे दिल्ली में इक्तदारी व्यवस्था दिखाई दे रही थी, ठीक वही यहाँ पे देखेंगे विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत, तो इसका प्रशासन बेहद ही शानदार तरीके से कार्य कर रहा होता है। उसी तरीके से प्रांतों में जो नायंकार जो व्यवस्था है, जिसकी तुलना दिल्ली सल्तनत के इक्तदारी व्यवस्था से की जाती है, ये भी बहुत रोल अहम रोल प्ले करेगा। स्थानीय शासन में इसी नायंकार के समकक्ष अयंगार व्यवस्था भी आपको दिखाई देगा। उसके बाद विजयनगर साम्राज्य की आर्थिक व्यवस्था क्या थी, पूरे पूरी आर्थिक संरचना देखेंगे, कैसे फंक्शन कर रहा था, राजस्व व्यवस्था कौन कौन सा था, किस किस प्रकार का कर वसूला जा रहा था। सामाजिक व्यवस्था बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देखेंगे कि जिस प्रकार से उत्तर भारत में जो प्राचीन काल से ही जो चतुर्वर्ण जो व्यवस्था का जो कॉन्सेप्ट चला आ रहा था, वो इस आपको विजयनगर साम्राज्य में भी दिखाई देगा। और लास्ट में कला एवं शिल्प में, ठीक है, जो भी कला एवं शिल्प का उस समय खासकर मंदिर हो गया, स्थापत्य कला के रूप में हो गया, जितना भी होगा उसको हम लोग एक साथ यहाँ पे देख लेंगे। तो चलिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग आज की क्लास होने वाली है और एग्जाम के दृष्टिकोण से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नए लोग हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, कोई भी क्यूरी हो तो व्हाट्सएप करें, पीडीएफ के लिए इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अब यहाँ पे यही है विजयनगर साम्राज्य, देख पा रहे हैं यहाँ पे चार चार वंश हैं। अब देखिए यहाँ पे नंबर वन में बात करते हैं केंद्रीय प्रशासन की, तो बिल्कुल हम लोग क्रम से देखते चलेंगे। केंद्रीय प्रशासन में देखिए सबसे जो उच्च, जो सबसे सर्वश्रेष्ठ यहाँ पे जो पद होता था वो राजा का भी होता था, ठीक है, राजा ही होता था। राजा को यहाँ पे देखिए राय बोला जाता था, जैसे कि कृष्ण देव राय, अच्युत देव राय, ठीक है, बहुत सारे जो नाम आए राय राय, तो राय का जो एक तरीके से आप कह सकते हैं सर नेम टाइप का था जो राजा के लिए लगता था। ये बिल्कुल ही यहाँ पे शासन का केंद्र बिंदु के रूप में आप इसे समझ सकते हैं। और इसकी जो थ्योरी होती थी, चूँकि यहाँ पे आपको समझना है कि बिल्कुल ए एक हिंदू साम्राज्य के रूप में स्टेबलाइज हुआ है, तो अधिकतर जो हिंदुवादी जो चीज़ है उसी चीज़ को यहाँ पे लगाने का प्रयास किया जा रहा है। जैसे कि कौटिल्य के द्वारा जो सप्तांग जो सिद्धांत जो दिया गया था, ठीक है, उसी सप्तांग सिद्धांत को यहाँ पे विजयनगर साम्राज्य में भी लागू किया जा रहा था। राज्य का सर्वोच्च सैनिक होता था ये शासक, ध्यान रखिएगा, मतलब यहाँ पे, ठीक है, राजा जो होता था, जैसे जो भी बड़ा युद्ध अभियान वगैरह में शासक खुद यहाँ पे जाता था, बहुत सारा युद्ध वगैरह, ठीक है, लड़ा गया था। असैनिक हो गया, न्यायिक अधिकारी के रूप में, अर्थात पूरा का पूरा जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो रोल प्ले कर रहा था वो शासक ही कर रहा था। शासक के मुख से ही आप कह सकते हैं कि जो भी, ठीक है, शास्त्रों के अनुसार, चूँकि बार बार मैं इंडिकेट कर रहा हूँ ब्राह्मण धर्म था, तो उस ब्राह्मण धर्म के अनुसार जो भी लॉ एंड ऑर्डर होता था वो शासक के अंतर्गत, या फिर जो भी नियम कानून होता था वो शासक के अंतर्गत होता था और उसी को यहाँ पे लागू किया जाता था। उसके बाद देखिए नंबर टू में आएगा यहाँ पे युवराज का पद आएगा। यहाँ पे सामान्यतः अगर देखा जाए तो युवराज के पद में बड़े ही पुत्र को रखा जाता था, लेकिन अगर किसी विषम परिस्थितियों में अगर कोई शासक का मान के चलिए कोई पुत्र ही नहीं हो, तो जैसे कि कृष्णदेव राय का एक बहुत ही अल्प वयस्क पुत्र था, लगभग साल डेढ़ साल का पुत्र था, तो उसने अपना उत्तराधिकारी अपने चचेरे भाई अच्युत राय को यहाँ पे बना दिया। दूसरे कंडीशन में जैसे कि अल्पवयस्क अगर शासक होता था तो उसको एक संरक्षणकर्ता के रूप में यहाँ पे बना दिया जाता था। जैसे आपको याद होगा नरसिंह जो था, ठीक है, नरसिंह जो शासक था, सालू नरसिंह करके, ठीक है, उसने अपने पुत्र जो वेंकट जो प्रथम था उसकी संरक्षण के लिए, ठीक है, उसके जो मामा था तिरुमल को लगा दिया। तो ये सब चलते रहता था बाकायदा। देखिए यहाँ पे युवराज को शिक्षा दीक्षा यहाँ पे दी जाती थी हर एक टाइप का, जैसे साहित्य हो गया, ललित कला हो गया, युद्ध कला हो गया, नीति की शिक्षा, माने ऑलराउंडर यहाँ पे बनाने का यहाँ पे प्रयास किया जा रहा था, क्योंकि शासक था वहाँ पे। जैसे आप लोगों ने, ठीक है, महाभारत देखा होगा, रामायण देखा होगा, जैसे उसमें किस प्रकार से जो युवराज थे, ठीक है, गुरुकुल में ले जाकर उनको शिक्षा दी जाती थी, ठीक उसी प्रकार से यहाँ भी आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे राज्य परिषद, ये आप बिल्कुल इसको एक पार्लियामेंट टाइप का आपको समझने की कोशिश करना है, जैसे वर्तमान में संसद भवन है। देखिए राज्य परिषद यहाँ पे है क्या, राजा स्वयं इस राज्य परिषद का यहाँ पे सदस्य होता था। राजा की शक्ति, ध्यान रखिएगा, राजा की शक्ति को ये लोग नियंत्रण और दूसरा सहायता, माने दोनों ही यहाँ पे रोल प्ले किया जाता था इस राज्य परिषद के द्वारा। इसमें कुछ मेंबर होते थे और इन मेंबरों के माध्यम से राजा की शक्ति का यहाँ पे, ठीक है, नियंत्रण में थोड़ा बहुत लगाम लगाने का प्रयास किया जाता था और बहुत सारे जो नीति निर्माण में लोग अपना, ठीक है, जो भी सहायता था ये भी वो लोग दिया करता था। कई इसके अंतर्गत यहाँ पे परिषदें यहाँ पे गठित थी। जैसे परिषद का मतलब कि अलग अलग समझिए कि अगर कोई स्कीम, ठीक है, अलग बनाना है, जैसे कि कोई आर्थिक हो गया, राजनीतिक हो गया, धार्मिक हो गया, तो अब एक ही व्यक्ति तो वहाँ पे अपना रोल प्ले नहीं कर सकता है, अलग अलग उसके लिए कमेटी चाहिए बाकायदा स्पेशलिस्ट लोगों की। और वैसे ही यहाँ पे इस राज परिषद के अंतर्गत कई सारे आप कह सकते हैं कि, ठीक है, अलग अलग यहाँ पे कमेटी यहाँ पे मौजूद थी। जिसे वर्तमान में संसद के अंतर्गत देखा जाए तो देखिए कोई भी, ठीक है, विधेयक को लेकर यहाँ पे जब वाद विवाद होता है तो बहुत सारी समिति है वहाँ पे, ठीक है, उन समितियों के द्वारा उसका बाकायदा पूरी तरीके से रिव्यू कराया जाता है। तो कम, कमेटी अपना रिपोर्ट सौंपती है और उसके आधार पे उस चीज़ों को क्रियान्वित करने का प्रयास किया जाता है। तो इस चीज़ को आपको बिल्कुल ही वर्तमान के संदर्भ में आपको समझते चलना है, बिल्कुल कोई यहाँ पे समस्या नहीं आएगी।
अब उसके बाद देखिए यहाँ पे मंत्री परिषद ही है। यहाँ पे नेक्स्ट सलाह एवं सहयोग के लिए ये भी एक मंत्री परिषद के रूप में होता था, जैसे इसको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बोला जाता है। ठीक वैसे ही आज जैसे अगर हम लोग देखा जाए, ठीक है, संसदीय व्यवस्था के अंतर्गत जो शासन का जो प्रमुख यहाँ पे पूरी तरीके से जब प्रधानमंत्री हो जाता है, देखिए प्रधानमंत्री को सहयोग देने के लिए, ठीक है, अलग अलग जो यहाँ पे डिपार्टमेंट है, बहुत सारे मंत्री यहाँ पे होते हैं, ठीक है, मंत्री परिषद होगा, मंत्रिमंडल हो गया, कैबिनेट हो जाएगा, तो पूरी तरीके से वहाँ पे डिसीजन जो है यहाँ पे देखिए कम लोग होते हैं, ठीक है, जैसे कैबिनेट में और लोग कम हो जाएंगे, मंत्रिमंडल में थोड़ा सा अधिक, मंत्रिपरिषद में और अधिक। तो आपको समझना है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कुछ उसी टाइप का होता था। कुल इसमें 20 सदस्य होते थे, ध्यान रखिएगा। और 20 सदस्यों में देखिए सबसे अच्छी बात थी कि इसमें जो तीन जो वर्ग हुआ करता था, खासकर ब्राह्मण, क्षत्रिय तथा वैश्य वर्ग, इन तीन कम्युनिटी से यहाँ पे लोग मौजूद रहते थे। उस समय वैश्यों की जो स्थिति है, ध्यान रखिएगा, दक्षिण भारत में खासकर अगर हम लोग बात करें, उत्तर भारत के कंपेरिजन में वैश्यों की स्थिति काफ़ी बेहतर थी। जैसे आप चट्टी सेठी जो व्यापारी वर्ग था, जो आज देखेंगे आंध्र प्रदेश वगैरह में, तो बहुत ही आप कह सकते हैं कि सक्षम वर्ग के रूप में जाना जाता है। शूद्रों की स्थिति यहाँ भी काफ़ी आपको ख़राब देखने के लिए मिलेगा, जिनका राजनीतिक प्रतिनिधित्व ना के बराबर था। आयु जो इनकी होती है, ठीक है, लगभग 50 से लेकर 70 वर्ष तक, काफ़ी ही आप कह सकते हैं कि प्रैक्टिकल लोग, माने जो जिनका होता है ना, मतलब बहुत ही एक्सपीरियंस लोग थे। और इसी से कंपेरिजन किया जाता है कि कौटिल्य के मंत्री परिषद से, क्योंकि यहाँ पे देखिए जब चंद्रगुप्त मौर्य था तो चंद्रगुप्त मौर्य क्या जो प्रधानमंत्री के रूप में माना जाता है कि ठीक है कौटिल्य ही थे, तो उसमें पूरी पूरी यहाँ पे जो विद्वानों की जो सभाएं हुआ करती थी, जो कमेटी हुआ करती थी, इसी के संदर्भ में आपको समझने की ज़रूरत है। ठीक यही चीज़ आपको दिखाई देगा उस विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत। अब देखिए नेक्स्ट है यहाँ पे सभा भवन। बिल्कुल ही आज जैसे कि केंद्र सरकार की चीज़ों को क्रियान्वित करने के लिए जैसे सेंटर सेक्रेटरीट है दिल्ली में, ठीक है, जो कि एक IAS का हर एक मैंने आप कह सकते हैं कि IAS का एक, ठीक है, मक्का मदीना टाइप का होता है वो सेंटर सेक्रेटरीट, हर कोई आना चाहता है, लास्ट लास्ट समय तक सबको अवसर नहीं मिल पाता है। सचिवालय जिसे आप बोलते हैं, राज्यों में भी होता है, हर एक राज्य में, ठीक है, राज्य सरकार की नीतियों को क्रियान्वित करने के लिए, ठीक है, कागजी कार्रवाई करने के लिए देखिए हर एक स्टेट में सचिवालय होता है। ठीक वही चीज़ यहाँ आपको समझना है कि सभा भवन, ये वही सभा भवन है यहाँ पे जिसको बोला जाता है, देखिए वेंकट विलास मानव मंडप के रूप में इसको जाना जाता है। देखिए यहाँ पे इसका जो मुख्य अधिकारी होता था, ठीक है, महाप्रधान अथवा प्रधान होता था, प्रधानमंत्री के रूप में समझ सकते हैं। इसको कंपेरिजन किया जाता है मराठकालीन पेशवा से, क्योंकि मराठकालीन पेशवा में जैसे कि सबसे ऊपर छत्रपति का पद होता था और छत्रपति ने देखेंगे तो आठ आठ, ठीक है, बड़े बड़े दिग्गजों की यहाँ पे पद की यहाँ पे स्थापना की थी, जिसको अष्ट प्रधान बोला जाता है। अष्ट प्रधान को आपको कंफ्यूजन नहीं करना है, ठीक है। अष्ट प्रधान कृष्णदेव राय के दरबार में भी थे और अष्ट प्रधान, ठीक है, छत्रपति शिवाजी के जो पद था उसमें भी लोग मौजूद थे, जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट पद होता था पेशवा का, ठीक है। तो मराठा कालीन यहाँ पे पेशवा भी था।
अध्यक्षता के रूप में यहाँ पे देखिए सभा नायक उसकी अध्यक्षता करता था। जैसे आज वर्तमान में अगर संसद है तो उसकी अध्यक्षता कोई ना कोई करेगा, देखिए लोकसभा अध्यक्ष करेगा। उसी तरीके से राज्यसभा में है तो उपराष्ट्रपति करेगा, वहाँ का सभापति करेगा। मंत्रियों का जो चयन किया जा रहा है यहाँ पे देखिए राजा द्वारा मनोनीत किया जाता है। ठीक वैसे ही जैसे वर्तमान में राष्ट्रपति है यहाँ पे जो मन से कुछ भारतीय संविधान में अधिकार दिया गया है कि राष्ट्रपति अपने मन से, ठीक है, कुछ लोगों को यहाँ पे मनोनीत कर सकता है। ठीक यहाँ पे शासक भी कर सकता है यहाँ पे। तो अब यहाँ पे समझना है कि मंत्रियों का जब चयन हो रहा है तो शासक इसमें अपने विश्वास पात्र लोगों को ही यहाँ पे चयन करेगा। केंद्रीय सचिवालय का रूप में यही जो कागजी कार्रवाई मैंने अभी आप लोगों को बताया यहाँ पे, ठीक है, सेंटर सेक्रेटरीट के रूप में देखिए यहाँ पे शासकीय कार्यों को सफल संचालन के लिए मुख्य अधिकारी जो काफ़ी ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा था, दो को ध्यान रखना है आपको, जैसे कि रायसम, ये सचिव होता था राजा के मौखिक आदेशों को लिपिबद्ध करने के लिए। अब यही जो सचिव का पद है ना, देखिए जब IAS वगैरह जब आप बन जाएंगे, ठीक है, तो आगे चल के आपका जब प्रमोशन होते होते, इसके लिए बहुत ही खतरनाक कंडीशन है कि कम ही उम्र में अगर आप IAS बन जाते हैं तभी इस पद तक आप पहुंच सकते हैं। तो यही था सचिव। देखिए राजा के मौखिक आदेशों को लिपिबद्ध करने के लिए, ठीक है, किसी एक मंत्री के अंतर्गत अगर, ठीक है, जस्ट उसका सबसे जो प्रशासनिक अधिकारी के रूप में देखेंगे तो वो सचिव ही होता है। कर्णिकम होता है, अकाउंटेंट, ठीक है, केंद्रीय कोषागार का यहाँ पे अध्यक्ष होता था। ये पूरा का पूरा आप कह सकते हैं, जैसे कि वर्तमान में भारत का संचित निधि के रूप में आप समझ सकते हैं, आकस्मिक निधि के रूप में समझ सकते हैं। तो वैसे ठीक है, आ, आप राजकोषों को देखने के लिए यहाँ पे देखिए कौन है, अकाउंटेंट, ठीक है, कर्णिकम है, ठीक है। जैसे कि भारत में एक बड़ा अच्छा पद बनाया गया है, भारत एवं नियंत्रक लेखा परीक्षक, जिसको कैग बोला जाता है, ठीक है, तो कुछ उसी टाइप का है। उसके बाद देखिए दंड नायक है। अब दंड नायक के नाम से आपको ये नहीं समझना है कि दंड देने वाला है, बल्कि ये दंड नायक का मतलब दंड देने वाला नहीं है, एक बहुत बड़ा अधिकारी हुआ करता था विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत। देख पा रहे हैं केंद्र में उच्च अधिकारी के रूप में मौजूद होता था, जिसको दंड नायक के रूप से जाना जाता है, नहीं जाना जाता था, ठीक है। इसका जो देखिए पद होता था, पद बहुत ही बड़ा पद होता था, बिल्कुल ही ए लेवल का पद, ठीक है। प्रशासन का प्रमुख हुआ करता था और सेनाओं का नायक भी हुआ करता था। इसी से आप इसके पद की, ठीक है, आप जो रैंक है इसको आप इसको आप समझ सकते हैं। दंडनायक को यहाँ पे न्यायाधीश हो गया, सेनापति हो गया, गवर्नर हो गया या प्रशासकीय अधिकारी का कार्यभार यहाँ पे सौंपा जा सकता था। अब एक दंडनायक को अलग-अलग पद में यहाँ पे पूरी तरीके से नियुक्ति की जा सकती थी। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे बात करते हैं प्रांतीय प्रशासन। तो अभी तो हम लोग बात कर रहे थे केंद्रीय प्रशासन को। अब केंद्रीय प्रशासन में देखिए इतना बड़ा अगर केंद्रीय प्रशासन है, ठीक है, तो अब यहाँ पे प्रांतीय प्रशासन होगा। अब केंद्र में मतलब यहाँ पे जैसे कि केंद्र वाला ये बिंदु हो गया, ध्यान से समझते चलिए आप लोग। अब इस केंद्र के अंतर्गत देखेंगे तो बहुत सारे इस टाइप के आपके प्रांत आएंगे। यहीं पे आपको समझ लेना कहीं से कोई समस्या नहीं होगी। अब जितने ही सारे यहाँ पे प्रांत आएंगे, प्रांत के बाद से, ठीक है, आप मान के चलिए कि एक प्रांत हो गया। अब इस प्रांत के अंतर्गत अब प्रशासनिक गतिविधियों को बहुत शानदार तरीके से लागू करने के लिए देखिए इन प्रांतों को मंडलों में बांट दिया जाता है। जैसे बिहार की बात करें तो नौ मंडल है, जिलों की संख्या अधिक है बिहार में, लेकिन मंडल सिर्फ नौ है। तो समझना है कि जिलों से भी बहुत बड़ा हो जाएगा मंडल। तो यहाँ पे देखिए प्रांत के अंतर्गत जैसे को इसको एक राज्य के स्तर पर समझिए, हो जाएगा यहाँ पे मंडल। अब देखिए यहाँ पे मंडल मान लीजिए ये वाला भाग हो गया, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा हो हो गया, मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, ठीक है। मान लीजिए एक भाग हो गया मंडल। अब इस मंडल के अंतर्गत कई सारा जिला आएगा। तो यहाँ पे एक मान लीजिए जिला एक दो तीन, कुछ जिला यहाँ पे जरूर आएगा। अब एक जिले के अंदर क्या होगा, तो देखिए तहसील होगा, ध्यान रखिएगा, उसको बोलते हैं हम लोग तहसील। अब ये जो तहसील है, एक तहसील के अंदर आपको एक पंचायत देखने के लिए मिलेगा, तो इसको बोल देंगे पंचायती व्यवस्था। अब उस पंचायत के अंतर्गत आपको एक ग्राम देखने के लिए मिलेगा, जिसको बोलते हैं हम लोग ग्रामीण व्यवस्था। तो कितना आसान है देखिए, केंद्र के बाद देखिए मैं काउंट कर रहा हूँ, यहाँ पे केंद्र हो गया, केंद्र के बाद यहाँ पे दूसरे स्तर पे आ जाएगा यहाँ पे प्रांत, प्रांत के बाद आ जाएगा यहाँ पे मंडल, ध्यान से देखते चलिए, ठीक है। मंडल के बाद से आपको नीचे देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पे जिला, ठीक है। जिला के बाद आपको देखने के लिए मिल जाएगा तहसील। तहसील मतलब वर्तमान में जिसे आप प्रखंड के नाम से जानते हैं, ब्लॉक के नाम से जानते हैं। और तहसील के नीचे आपको हो जाएगा पंचायत। लगभग हर एक राज्यों में मौजूद है पंचायती व्यवस्था, ठीक है। भारत के संविधान में भी तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन के माध्यम से इसको बिल्कुल ही सेपरेट कर दिया गया। और पंचायती व्यवस्था के नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा ग्रामीण व्यवस्था, ग्राम व्यवस्था। देख पा रहे हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात लेयरों में ये काम कर रहा था, ठीक ऐसे ही काम कर रहा था उस विजयनगर साम्राज्य का भी जो सिस्टम था, जो भी आपको देखने के लिए मिलेगा। उम्मीद है इतना आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। देखिए नंबर वन है यहाँ पे प्रांत, ठीक है। तो सबसे ऊपर तो केंद्र था, चूँकि हम लोग प्रांतीय प्रशासन की बात कर रहे हैं तो प्रांत था, ठीक है। प्रांत मतलब राज्य है, इसमें जो राज परिवार के बाकायदा इसमें सदस्य होते थे, जैसे कि एक पद था युवराज का पद, तो युवराज वगैरह को प्रांतों में यहाँ पे पद दे दिया जाता था। अगर युवराज नहीं होता था तो जो भी राजा के सगे संबंधी होते थे या फिर जो विश्वास पात्र जो आदमी होते थे उसी को ये पद मिलता था। उसके बाद हो गया मंडल हो गया, इसको कमिश्नरी बोला जाता है। कोट्टम हो गया वलनाड, जिसको बोला जाता है जिला, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नाडु हो जाएगा तहसील, उसके बाद मेला ग्राम, ग्रामों का समूह हो जाएगा, और छः में हो जाएगा उर ग्राम, अर्थात प्रशासन के सबसे छोटी इकाई के रूप में मौजूद रहेगा। तो देखिए प्रश्न कैसे बनता है, ये तो आपको जनरली आपको याद हो ही गया होगा, ठीक है, तहसील, ग्राम स्वरूप, ठीक है, ग्राम, ये सब। प्रश्न यहाँ से पूछता है यहाँ पे कि जिसे जिले को विजयनगर साम्राज्य में जिले को क्या बोला जाता था, तो कोट्टम या फिर वलनाडु। ये बहुत पूछता है उर, ठीक है, उर का संबंध किससे है, तो ग्राम, ध्यान रखिएगा गांव, गांव को उस समय उर बोला जाता था, ठीक है। मेलाग्राम क्या होता था, गांव का समूह, ग्राम समूह, जिसे पंचायती व्यवस्था के रूप में आप समझ सकते हैं। तो बड़ा ही आसान है, थोड़ा सा ये जो शब्दावलियाँ है, ठीक है, चूँकि ये दक्षिण भारत की शब्दावलियाँ हैं तो आपको यही ध्यान देना होता है, बाकी चीज़ें तो आपको समझ में आ ही गई होगी।
अब चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नायंकार व्यवस्था। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है नायंकार व्यवस्था। जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया हुआ था कि जैसे भारत में कभी सामंतवादी व्यवस्था हुआ करता था। सामंत देखिए होते क्या थे यहाँ पे, एकदम समझना है आपको, ठीक है। सामंत होते क्या थे, तो एक अगर शासक का क्षेत्र होता था, जैसे कोई अगर शासक है यहाँ पे मान के चलिए, ठीक है, कोई एक शासक है, पूरा पूरा एक क्षेत्र है, तो उसके ही क्षेत्रों में जो सामंत थे बिल्कुल एक स्वतंत्र विचरण के रूप में करते थे। इनको एक भूखंड का क्षेत्र दिया जाता था और वहाँ पे जो भी राजनीतिक, आर्थिक, ठीक है, सांस्कृतिक, जो भी प्रशासनिक जो गतिविधियाँ था वो लोग उसको लागू करता था और बदले में शासक को, ठीक है, कुछ कर यहाँ पे देना पड़ता था उन सामंतों को और पूरे पूरी उनकी स्वतंत्रता था, आज़ादी थी। बदले में सामंत, ठीक है, कर देते थे और बदले में सैनिक सेवा भी देते थे। अर्थात अगर कहीं युद्ध वगैरह होता था तो ये सामंत जाते थे युद्ध करने के लिए। अब देखिए दिल्ली सल्तनत में ठीक उसी तरीके की व्यवस्था है यहाँ पे, इक्तदारी व्यवस्था, इक्तदार व्यवस्था, इक्तदारी जो व्यवस्था थी ये भी जो, ठीक है, पूरी तरीके से शासक इसमें बिल्कुल ही इक्तदार को यहाँ पे नियुक्त करता था। आज उसका कंपेरिजन कर सकते हैं, जैसे कि आज, ठीक है, डीएम है, ठीक है, अपनी योग्यता के दम पे चलिए डीएम बन जा रहा है हो, ठीक वैसे ही यहाँ पे इक्तदार होता था कि उसको एक बड़ा जो एरिया था भूमि का यहाँ पे टुकड़ा यहाँ पे दे दिया जाता था, वेतन के रूप में उसको मिलता था, या फिर ये जो भूमि का टुकड़ा में पूरा का पूरा देखिए लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारी उसी के अंतर्गत होती थी। लेकिन सामंत में देखेंगे तो इंडिपेंडेंसी आपको अधिक दिखाई देगी, अर्थात यहाँ पे इस भूमि में क्या कर रहा है सामंत, ठीक है, पूरा का पूरा अंडर कंट्रोल यहाँ पे इस शासक के अंदर यहाँ पे नहीं होता था। सामंत में मैंने इंडिपेंडेंसी यहाँ पे स्वतंत्रता का अधिक भाव है। इक्तदार में क्योंकि अब ये शासक से बंधा हुआ है, शासक इसको नियुक्त करके भेज रहा है, तो शासक की जो भी नीतियाँ हैं उस नीतियों को लागू करवाने का प्रयास करेगा ये इक्तदार, ठीक है, और इसके पास सैनिक रहेगा बाकायदे उन नीतियों को लागू कराने के लिए, उस लॉ एंड ऑर्डर को लागू करवाने के लिए। ये चीज़ आपको यहाँ पे समझना है, ठीक। अब यही चीज़ देखिए आपको दिखाई देगा इस नायंकार व्यवस्था के अंतर्गत। और ये नायंकार व्यवस्था देखिए जिसको सैनिक सामंत के रूप में जाना जाता था, जिसे वेतन और सेना के रख रखाव के लिए एक भूमि दिया जाता था जिसका नाम था अमरम या फिर अमर नायक। एक विशेष भूखंड होता था जिसको एक राज्य क्षेत्र के रूप में इसको देखा जाता था। तो इसकी जो, ठीक है, अगर रूपरेखा की बात करें तो ना ये बिल्कुल सामंत की तरह है, ना बिल्कुल ये इक्तदार व्यवस्था की तरह है यहाँ पे, क्योंकि इसको एक सेपरेट राज्य क्षेत्र का यहाँ पे भूमि दिया जा रहा है। तो अधिकतर अगर सेपरेट हो रहा है तो थोड़ा थोड़ा भाव इक्तदार के जगह यहाँ पे आएगा आपको सामंत टाइप का। देखिए क्या हो रहा है, राज्य क्षेत्र में इसमें किसान हो गया, शिल्पकर्मियों हो गया तथा व्यापारियों से कर वसूला जाता था। मान के चलिए कि ये शासक है, शासक कितना बड़ा भूमि है, एक क्षेत्र राज्य क्षेत्र में यहाँ पे किसी एक नायंकार को लगा दिया। अभी जो नायंकार लगा रहा है आपको ध्यान देना है कि केंद्र के तहत ये संचालित नहीं हो रहा है बल्कि प्रांतों के तहत संचालित हो रहा है, ये भी आपको समझना है, ठीक है, प्रांतों के तहत ये संचालित हो रहा है। अब ये राज्य क्षेत्र में जो भी यहाँ पे किसान है, शिल्पकर्मी है, व्यापारियों से बाकायदा ये कर वसूलेगा और कर वसूलने के बाद ये क्या करेगा, तो देखिए उसका व्यक्तिगत जो उपयोग करेगा, जो भी ठीक है उसमें टर्म एंड कंडीशन होगा कि कुछ भाग इतना परसेंट हमें खुद रखना है और कुछ भाग यहाँ पे केंद्र को देना है। तो व्यक्तिगत उपभोग तथा सेना के लिए खुद रखता था और बाकी जो हिस्सा था देखिए केंद्रीय सरकार को दे देता था। अब यहाँ आपको समझना है, ये बिल्कुल मैंने बताया कि सामंत और इक्तेदार के बीच का चीज़ आपको दिखाई देगा। कहीं कहीं आपको नज़दीक दिखाई देगा सामंत की तरह, कहीं कहीं आपको देखा दिखाई देगा इक्तादार की तरह, माने इक्तादार की तरह। आगे चल के जब मुगल सब आएगा तो वो सब लाएगा मनसबदार, ठीक है, मनसबदार। कुछ कुछ टाइप यही है, सामंत, इक्तादारी व्यवस्था, मनसबदारी व्यवस्था, न्यायकारी व्यवस्था। लगभग देखेंगे तो बहुत अधिक इसमें सिमिलरिटी नज़र आएगी, थोड़ा थोड़ा मात्रात्मक आपको अंतर दिखाई देगा। राज्य क्षेत्र में पूरी पूरी इसकी जिम्मेदारी थी, जैसे कि शांति को लेके, सुरक्षा को लेके और अपराधों को रोकने का दायित्व तो बिल्कुल ही इसके अंडर कंट्रोल अंडर कंट्रोल में होता था। और कृषि योग्य भूमि के इसके विस्तार करने की भी जिम्मेदारी थी कि जो भी बंजर भूमि है, वन वाली भूमि है, उसको कटवाओ, साफ करो, उसको कृषि योग्य बनाओ, ताकि रेवेन्यू अधिक से अधिक यहाँ पे जनरेट किया जा सके। आंतरिक मामलों में देखिए यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है नायंकारी व्यवस्था में कि राजा का हस्तक्षेप नहीं होता था, अर्थात थोड़ी थोड़ी इंडिपेंडेंसी का भाव आएगा यहाँ पे इस नायंकारी व्यवस्था के तहत। अब देखिए हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट स्थानीय प्रशासन। अब पंचायती व्यवस्था में किस प्रकार से फंक्शन कर रहा था, बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए चतुर्वेदी मंगलम के नाम से जाना जाता है। इस स्थानीय प्रशासन में सभा होता था, महासभा होता था, उर हो गया और महाजन नामक ग्रामीण संस्थाएं थी। चार प्रकार को आपको दिखाई देगा, इसी को बोला जाता था चतुर्वेदी मंगलम। देखिए प्रत्येक गांव को किया जाता था कि वार्ड मोहल्लों में बांट दिया जाता था। जैसे आज एक गांव में देखे होंगे कि जब चुनाव होता है, खासकर बिहार में, उत्तर प्रदेश में, ठीक है, वहाँ पे गांवों को भी वार्डों में बांट दिया जाता है ताकि अंतिम व्यक्ति तक, ठीक है, अंतिम लक्षित व्यक्ति तक उन सारी सुविधाओं को यहाँ पे पहुँचाया जा सके जो गवर्नमेंट के द्वारा लागू किया जा रहा है, चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे वो राज्य सरकार हो। तो वार्ड मोहल्ला देखिए एक एक व्यक्ति से जो भी इसका मेंबर होता है वो जनरली परिचित होता है। गांव की सार्वजनिक ज़मीन को बेचने का अधिकार देखिए इसी स्थानीय प्रशासन के पास होता था। राजकीय करों को भी कुछ हद तक एकत्रित करती थी और साथ साथ यहाँ पे ध्यान रखिएगा इस नाडु में, इस ग्राम में एक और व्यवस्था थी जिसको बोला जाता था आयगार व्यवस्था। बहुत इंपॉर्टेंट है नायंकार व्यवस्था की तरह आयगार व्यवस्था। आयगार व्यवस्था ये गाँव में लागू किया जा रहा है। स्थानीय प्रदेशों के यहाँ पे शासन की व्यवस्था को देख रेख करने के लिए इसको लाया गया, ठीक है। कुछ और भी नाम है ध्यान रखिएगा, जैसे कि परुपत्यागर, राजा का गवर्नर या प्रतिनिधि होता था, इसको किसी विशेष स्थान पे यहाँ पे लगा दिया जाता था ताकि वो सूचनाएं पहुंचाते रहे कि भाई किसी क्षेत्र विशेष में क्या हो रहा है, उसको बोला गया पर, ठीक है, पत्यागर।
उसके बाद यहाँ पे अत्रिमार है, यहाँ पे ग्राम सभाओं स्थानीय संगठनों का पूरी तरीके से ध्यान रखिएगा नियंत्रण करता था। उसके बाद यहाँ पे निरानिकर, वाटरमैन भी इसको बोला जाता है, ठीक है, आप समझ ही गए होंगे, सिंचाई चैनलों की देख रेख करने के लिए, चूँकि दक्षिण भारत में सिंचाई की बहुत अधिक यहाँ पे ज़रूरत है। तो ये जो शब्दावलियाँ है थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे एक दो बार रिवीजन करना होगा नाम से, ठीक है, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अब बात करते हैं हम लोग अयंगार व्यवस्था की। समझ ही चुके हैं यहाँ पे गांव के प्रशासन से संबंधित होता था और एक स्वतंत्र इकाई के रूप में प्रत्येक गांव को इसके अंतर्गत यहाँ पे संगठित किया जाता था, माने गांव के हेड के रूप में इसको आप समझ सकते हैं अयंगार को, ठीक है। प्रशासन के लिए बारह शासकीय व्यक्तियों को यहाँ पे नियुक्त किया जाता था बाकायदा इसमें, ठीक है, बारह लोगों को, और ये लोग अवैतनिक होते थे। अब इसका मतलब ये नहीं कि ये लोग काम कर रहे हैं इनको कुछ मिल नहीं रहा, मिल रहा है लेकिन अवैतनिक है, ध्यान रखिएगा अवैतनिक है, लेकिन सेवाओं के बदले इनको क्या दिया जा रहा है, तो लगान मुक्त इनके भूमि दिया जाता है। आगे चल के इनका जो पद देखेंगे तो अनुवांशिक कर दिया जाएगा। अब ये अपने पदों को अनुवांशिक होने के बाद या तो गिरवी रख सकते हैं, बेच सकते हैं, ज़रूरत पड़ने के अनुसार। नियुक्ति इनकी सरकार के द्वारा यहाँ पे की जाती थी, ठीक है। लगान की वसूली हो गया, गांव की ज़मीन की खरीद फरोख्त, दान एवं हस्तांतरण आदि पर ये सारा का सारा जो कंट्रोल होता था, माने माइक्रो लेवल पे प्रशासनिक की जो सबसे छोटी इकाई है, जो ग्रामीण जो व्यवस्था है, उसका जो अगर देखा जाए तो प्रशासनिक अधिकारी के रूप में ये सब अयंगार ही सब होता था। नेक्स्ट यहाँ पे अर्थव्यवस्था और आर्थिक जीवन। देखिए प्रमुख जो कर है, कर को आपको ठीक है यहाँ पे मैचिंग करने के लिए दे देगा कि विजयनगर साम्राज्य में कौन कौन सा कर वसूला जाता था, तो बस आपको ये थोड़ा सा एक बार ठीक है दो बार देखना होगा। जैसे कदमई है, मगमाई है, पन्निकई है, कत्तनम है, वरम, भोगम, वारी है, पत्तम, इराई, कत्यायम, ठीक है। हालांकि यहाँ प्रश्न उतना बनता नहीं है, लेकिन यहाँ पे भी इसको मैंने शामिल कर दिया है ताकि कोई गारंटी नहीं, यूपीएससी तो ऐसे खोज खोज के ऐसी चीज़ों को बनाने की कोशिश करता है। विवाह कर में देखिए यहाँ पे दोनों पक्षों को कर देना था, बहुत ही माने विवाह कर समझ रहे हैं ना कितना बड़ा ये कर था, ये विवाह में से ही खर्चा होगा, कर भी लगता था। कृष्णदेव राय ने इस चीज़ को समझा और कृष्णदेव राय ने इस विवाह कर को ख़त्म कर दिया। वेश्याओं से प्राप्त, माना जाता है कि विजयनगर साम्राज्य में वेश्या बिल्कुल ही पीक लेवल था। प्रोस्टिट्यूशन देखिए भारत के इतिहास में देखेंगे प्रोस्टिट्यूशन को लीगली ठीक है गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे चलाया जा रहा था, या फिर आप कह सकते हैं कि गवर्नमेंट के द्वारा लीगलाइज किया जाता था। इसको आप मगध साम्राज्य में भी देखेंगे, मगध में ठीक है इधर अंग वगैरह के क्षेत्रों में तो आपको देखने के लिए मिल जाएगा वहाँ पे प्रोस्टिट्यूशन, ठीक है। तो वेश्याओं से प्राप्त जो भी कर होता था इसको पुलिस को यहाँ पे वेतन दिया जाता था। भूमि कर यहाँ पे जिसको शिष्ट बोला जाता था, राज्य की आय का प्रमुख स्रोत होता था।
उम्बली पद्धति थी इसमें ग्राम के कुछ विशेष सेवाओं के बदले यहाँ पे लगान मुक्त भूमि दिया जाता था। जैसे कोई व्यक्ति कुछ कर रहा है, सरकार के लिए कुछ कर रहा है या फिर कोई ऐसी बड़ी उपलब्धि हासिल कर रहा है, तो गवर्नमेंट उसको मोटिवेट करने के लिए, शासक उसको मोटिवेट करने के लिए उसको लगान मुक्त भूमि देता था। जैसे कि आज होता है ना, ठीक है, जैसे कि अगर कोई मान के चलिए कि भारत रत्न की अगर उपाधि मिल गई, तो भारत रत्न अगर मिल गया किसी को तो समझिए कि फिर उसको टैक्स नहीं देना होगा, ठीक है। तो कुछ इस टाइप का आपको समझना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पे रक्त, यहाँ पे खत जिसको कोडगे बोला जाता है, युद्ध में शौर्य प्रदर्शन करने वालों को दिया जाता था। उसी तरीके से यहाँ पे कुडगी है, इसमें क्या करते थे तो जो भी ब्राह्मण लोग थे, मंदिर, बड़े भूस्वामी, माने ब्राह्मणों के पास भी बड़ी मात्रा में भूमि होती थी, मंदिरों के पास भी देखेंगे दक्षिण भारत में तो भूमि जो दान की गई भूमि होती थी। जो बड़े भूस्वामी थे, जमींदार टाइप का, वो तो थे ही, तो अपने भूमि जो लोग कृषि नहीं कर पाते थे वे क्या करते थे तो किसानों को पट्टे पर दे देते थे। पट्टे पर मतलब हुंडी टाइप का समझ सकते हैं कि भाई साल भर दो साल तुमको लगाना है, तुम्हें इतना पे करना है। तो वैसी भूमि को यहाँ पे ध्यान रखिएगा कुटुगी भूमि बोला जाता था। मान्य भूमि के रूप में जैसे कि ब्राह्मणों, मंदिरों और मठों को जो दान दिया जाता था, जो कर मुक्त होता था, इसको मान्य भूमि भी बोला जाता था। कूदी है, देखिए यहाँ पे किसान मजदूर को कूदी बोला जाता था। भंडारवात ग्राम, ऐसे ग्राम जिनकी भूमि राज्य के प्रत्यक्ष नियंत्रण में हो, जैसे कि आज यूटी के रूप में समझ सकते हैं केंद्र शासित प्रदेश। जैसे केंद्र शासित प्रदेश में क्या होता है तो वो डायरेक्ट ही केंद्र के अधीन होता है, राष्ट्रपति के अधीन होता है, ठीक है। तो इसको आपको समझना होगा। तो भूमि राज्य के प्रत्यक्ष नियंत्रण में यहाँ पे भंडारवाद ग्राम के अंतर्गत होता था। कुरवाई भी था, देखिए एक प्रकार का चावल बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, कुरवाई एक प्रकार का चावल। सिंचाई कर भी लगता था, अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम दिया जाता था। जैसे कि तमिल प्रदेशों में सिंचाई कर को दासबंद या दसावन बोला जाता था। उसी तरीके से आंध्र प्रदेश व कर्नाटक एरिया में इसको, ठीक है, कटकोडजे यहाँ पे बोला जाता था। तो दोनों को ध्यान रखिएगा, ठीक है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब यहाँ पे विजयनगर साम्राज्य के सिक्के, कुछ सिक्के मिले जाता है, जैसे कि सोने के सिक्के को वराह बोला जाता था, जो सर्वाधिक उस समय प्रसिद्ध थी। समझना है कि सोने के सिक्के दक्षिण भारत में वो भी ऑलरेडी यहाँ पे, ठीक है, जो गोलकुंडा के जो, ठीक है, खदान के रूप में यहाँ पे मौजूद था। ऑलरेडी देखिए के जी एफ जो मूवी, ठीक है, उसी कोलार के खान को लेके यहाँ पे बनाया जा रहा है। ये सारे के सारे आपको तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश के एरिया में देखने के लिए मिल जाएगा। जो जनरली देखेंगे तो सोने का, ठीक है, पूरी तरीके से खदान भी था, और इसके साथ जो भी व्यापार होता था तो व्यापार के माध्यम से यूरोप हो गया, अरब हो गया, अफ्रीका हो गया, ठीक है, वहाँ से भी बहुत मात्रा में भारत में जो सोने का पूरी तरीके से अपने आवागमन यहाँ पे होते रहता था। तो सोने की मात्रा अधिक थी भारत में, इसीलिए तो भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। तो सोने के सिक्के हैं यहाँ पे दक्षिण भारत में, जिसको वराह बोला जाता था, सर्वाधिक प्रसिद्ध था ये। छोटे सिक्के को देखिए प्रताप या फड़म बोला जाता था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। प्रताप या फड़म का संबंध सोने के छोटे सिक्के से। ठीक है, अन्य नाम ही है जिसके हुड़ या पगौड़ा। पगौड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। पगौड़ा, विजयनगर साम्राज्य के सिक्कों को पगौड़ा बोला जाता था। उसके बाद यहाँ पे चांदी के सिक्के हैं, चांदी के सिक्के को तार बोला जाता था। अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं विजयनगर साम्राज्य में समाज। सामाजिक स्थिति बहुत ही इंपॉर्टेंट है विजयनगर का, इसको आपको थोड़ा देखना पड़ेगा, ठीक है। चतुर्वर्ण व्यवस्था का प्रचलन था, अर्थात माना गया कि जो भी शास्त्रीय जो व्यवस्था थी, शास्त्रों में जो लिखा हुआ था, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि हिंदू साम्राज्य के अंतर्गत, ठीक है, वेदों वगैरह में जो भी चीज़ था उन सारे ही चीज़ों को इस विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत इम्प्लीमेंट किया गया। जैसे कि विप्रुल, ध्यान रखिएगा, ब्राह्मण को बोला जाता था, ठीक है। इनका सर्वोच्च स्थान होता था दक्षिण भारत में भी। धार्मिक कार्य हो गया, अध्ययन अध्यापन कार्य हो गया, सब पूरी की पूरी जो जिम्मेदारी बिल्कुल ही उत्तर भारत की तरफ आप देखेंगे तो इन्हीं के कंधों पे होती थी। उच्च पद इनको दिया जाता था, जो भी प्रशासनिक पद होता था, उच्च पद सबसे जो सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग इनकी ही होती थी। मृत्यु दंड, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ब्राह्मणों को दक्षिण भारत में मृत्यु दंड नहीं दिया जाता था, चाहे वो कुछ भी कर लें। दूसरा है यहाँ पे राजुलू, ठीक है, क्षत्रिय के रूप में मौजूद है, प्रशासकीय कार्यों तथा सेना से, ठीक है, संबंधित देख रेख जो भी था, ठीक है, यही था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, क्षत्रिय वाला जो भाव है देख पा रहे हैं, रोजुलू मतलब क्षत्रिय। तीसरे नंबर पे है यहाँ पे मोती किरतलू, इसको वैश्य बोला जाता था। इसमें व्यापारी लोग, नहीं कृषक भी नहीं कहेंगे यहाँ पे, व्यापारियों की संख्या इसमें सबसे अधिक हुआ करती थी। सेठियों अथवा ध्यान रखिएगा इसमें चट्टी, जो मैंने बताया था शुरू में आपको, वर्तमान में इनका जो सर नेम देखेंगे खासकर आंध्र प्रदेश वगैरह में, तो काफ़ी ये लोग योग्य माने अमीर लोग माने जाते हैं वर्तमान में। इसके बाद लास्ट में सबसे स्थिति इनकी खराब है शूद्रों की, इनको बोला था जा आता था नलव, ठीक है, जटिल, नाम से लग रहा है देखिए कॉम्प्लेक्स, जटिल की तरफ इंडिकेट कर रहा है, शूद्र हैं लोग और ये लोग बिल्कुल ही श्रमिक वर्ग के रूप में मौजूद हैं। सामाजिक स्थिति इनको बहुत अच्छी स्थिति नहीं थी, बिल्कुल उत्तर भारत की तरह। इसके बाद कुछ और भी शब्दावलियाँ है, टर्मोलॉजी है जो आपको देखना पड़ेगा, जैसे सतशूद्र, ये वैसे शूद्र थे जिन्होंने ऊंची जाति के लोगों के लिए विशेष अधिकारों के हड़प लिया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, सतशूद्र। उसके बाद यहाँ पे बड़वा है, बड़वा बड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है। उत्तर भारत से कुछ व्यापारी वर्ग लोग दक्षिण भारत में गया और वहीं पे जाके बस गया, क्योंकि उत्तर भारत पहले से डेवलप था तो ये लोग अपना साम दंड भेद लगा के दक्षिण भारत के व्यापारियों को वहाँ पे किनारे कर दिया, माने कॉम्पिटिशन में उनको हटा, माने हरा दिया, ठीक है। तो उन्हीं को बोला गया बड़वा, ध्यान रखिएगा, बड़वा अपने कार्य कुशलता तथा बुद्धि के बल पर दक्षिण के व्यापार पर ये लोग एकाधिकार कर लिया। लेकिन आज नहीं है, आज मामला उल्टा है, ठीक है। दक्षिण भारत के आज व्यापारी लोग, उनका जो इंटरप्रेन्योर जो शिप जो माइंड है, बिजनेस माइंड है, बहुत ही शार्प हो चुका है।
नेक्स्ट, स्त्रियों की दशा की हम लोग बात कर लें तो देखिए इस समय देखा जाए तो अगर वैदिक काल के बाद से देखेंगे तो जैसे ऋग वैदिक काल में दो जो काल होता है, ठीक है, ऋग वैदिक काल में तो बड़ा शानदार तरीके से चलता है, स्त्रियों की दशा काफ़ी अच्छी मानी जाती है। उत्तर वैदिक काल से जो गिरती है गिरती है उत्तर भारत में गिरती चली जाती है, ठीक है। अगर वर्तमान तक देखेंगे तो भले ही नारी सशक्तिकरण की बात की जा रही है, लेकिन अभी ये समाज उस पितृसत्तात्मक व्यवस्था के तहत इतनी आसानी से उस नारी सशक्तिकरण को शायद अपनाने वाला नहीं है, ठीक है। इसमें कुछ बुद्धिजीवी वर्ग है, लेकिन आपको यहाँ पे समझना है कि दक्षिण भारत की हम लोग बात कर रहे हैं और दक्षिण भारत में उस चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के दौर में देखा जाए तो वहाँ पे नारियों की स्थिति काफ़ी हद तक आपको बेहतर दिखाई देगी। यही काल है कि वर्तमान में उत्तर भारत से अगर कंपेरिजन करेंगे तो दक्षिण भारत में जो वहाँ की महिलाओं की स्थिति आपको बेहतर दिखाई देगी, वहाँ पे इंडिपेंडेंसी, आत्मनिर्भरता वाली बात दिखाई देगी, क्योंकि उनका इतिहास ही है। तो यही समझना है आपको कि माना जाता है कि स्त्रियों की जो दशा थी सम्मानजनक थी। स्त्रियों को देखिए यहाँ पे मल्ल युद्ध हो गया, समझ रहे हैं ना, मल्ल युद्ध जैसे कि जो जरासंध और दुर्योधन के बीच किया जा रहा था, ठीक है, फाइटिंग वाला। ज्योतिषी हो गया, भविष्यवक्ता हो गया, अंगरक्षिकाएँ हो गया, सुरक्षाकर्मी, लेखाधिकारी, लिपिक, संगीतकार, ठीक है, ये सब होती थी। माने ये सारा का सारा जो पद था, ध्यान रखिएगा, उस विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत दिया जाता था। एकमात्र ऐसा साम्राज्य दक्षिण भारत में जिसमें विशाल संख्या में स्त्रियों को विभिन्न पद यहाँ पे दिया गया था। इसमें कुछ इंडिकेट भी है, कुछ नकारात्मक चीज़ें भी है, जैसे कि देवदासी प्रथा, इसका साक्ष्य आज वर्तमान में भी हमें देखने के लिए मिलता है। देवदासी प्रथा देखिए मंदिरों में क्या किया जाता था कि देव पूजा के लिए जो भी, ठीक है, महिलाएं जो होती थी उसमें खासकर देखेंगे तो जो नाबालिग, समझ रहे हैं ना, जिनका विवाह वगैरह नहीं हुआ होता था, उन नाबालिग जो लड़कियों को देव की मतलब रक्षा के लिए, देव की कह सकते हैं कि पूजा के लिए, ठीक है, उनकी पूरी की पूरी जो सुख सुविधा के लिए वहाँ पे एक तरीके से दान कर दिया जाता था और बदले में उनको वेतन मिलता था और वेतन उनके घर पे आता था। बड़ी ही समस्या थी, ठीक है। आगे चल के दिस देवदासी प्रथा के तहत देखेंगे तो महिलाओं को बहुत अधिक शोषण भी होता था। पर्दा प्रथा यहाँ वहाँ पे प्रचलित नहीं थी। विधवाओं की स्थिति दयनीय थी। माना जाता है कि लिंगायत संप्रदाय में, जो कि शैव संप्रदाय का ही एक अंग है लिंगदाय, ठीक है, लिंगायत संप्रदाय, जब आपको आगे जो पढ़ाऊँगा भक्ति मूवमेंट तो उसमें आपको देखने के लिए मिलेगा लिंगायत संप्रदाय, ठीक है। इसमें तो कहा गया कि महिलाओं को इसमें जीवित दफना दिया जाता था अगर किसी महिला का पति मर जाता था। सती प्रथा का भी साक्ष्य मिलता था, मैंने बताया था आपको। मालगौड़ा नामक उस विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत, ठीक है, एक महिला थी जिसने सती होने का, ठीक है, पूरी तरीके से अपने आप को डाल लिया, आग में डाल लिया, मतलब समझ पा रहे हैं।
इसके अलावा कुछ और भी नाम है, जैसे गंड पेंद्र है यहाँ पे, ठीक है। पैर में पहने जाने वाला कड़ा होता था। युद्ध में ये वीरता का प्रतीक माना जाता था, लेकिन बाद में इसको सामाजिक प्रतिष्ठा से भी जोड़ दिया जाता था। तो देखिए जैसे आज गंड पेंद्र का मतलब पायल में पहनने वाला, माने पैर में पहनने वाला पायल के रूप में आप इसे समझ सकते थे, ठीक है। आगे चल के देखेंगे तो मराठों में देखेंगे तो महिलाएं देखिएगा आपको पैरों में पहनने वाली कड़ा टाइप का देखने के लिए मिलेगा, वही है गढ़पेंद्र। उसके बाद प्रमुख त्यौहार में देखिए राम महानवमी बहुत धूमधाम से मनाया जाता था, महानवमी ध्यान रखिएगा, ठीक है, महानवमी रामनवमी, ठीक है। यक्षगान नृत्य का यहीं पे यहाँ पे विकास हो गया, यक्ष ज्ञान का निकास, ठीक है, नाम ही है यक्ष ज्ञान, ठीक है। लिपाक्षी कला का इसी समय डेवलप हुआ, देखिए स्वतंत्र चित्रकला शैली भी इसको बोला जाता है। यक्षणी शैली नृत्य एवं संगीत की मिश्रित शैली है। और बाल विवाह ध्यान रखिएगा इस समय प्रचलित दक्षिण भारत में भी हो चुकी थी, क्योंकि मुस्लिम इन्वेजन बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा था मुस्लिम इन्वेजन, तो वहाँ पे भी ये लोग काफ़ी अच्छे मात्रा में चले गए थे। बाल विवाह उस समय वहाँ भी आ चुकी थी। कुलीन एवं राजाओं की अगर देखा जाए, ठीक है, तो कुलीन एवं राजाओं में जो कि काफ़ी उच्च वर्ग के लोग होते थे ये लोग, तो उन पे बहु विवाह प्रचलित देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। नंदी गाढ़ी लिपि का उस समय प्रयोग होता था विजय विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत। कुछ यहाँ पे युद्ध मिलेगा जैसे बुक्का प्रथम और बहमनी जो शासक था मोहम्मद शाह के बीच एक युद्ध लड़ा गया था। उस युद्ध में पहली बार बहमनी शासकों के द्वारा माना जाता है कि तोप का प्रयोग किया गया, ध्यान रखिएगा तोप का प्रयोग किया गया। हालांकि भारतीय इतिहास में तोप का जो प्रयोग किए जाने का श्रेय बाबर को ही दिया जाता है, जो कि ठीक है लोदी वंश के शासकों के खिलाफ लड़ा हुआ था। सोनार की बेटी का युद्ध भी माना जाता है कि देवराय तथा बहमनी शासक फिरोज शाह के बीच हुआ था। तो ऐसे ही दे देगा यहाँ पे, समझ रहे हैं ना कि सोनार की बेटी का युद्ध किसके किसके बीच हुआ था, ठीक है। पहली बार तोप का यहाँ पर प्रयोग कब किया गया था, कुछ इस टाइप का प्रश्न बना के दे देगा। कृष्णदेव की रचनाएं हैं कृष्णदेव राय की, जो आपको पता ही होना चाहिए, मैंने सब पढ़ा दिया। अमुक्त माल्य इसको तेलुगु में लिखा गया था, जाम्बवती कल्याण संस्कृत में, और उषा परिणय, ये सब उसकी बहुत ही मतलब कृति जो रचनाएं हैं बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। विरूपाक्ष ने देखिए, विरूपाक्ष ने संस्कृत में नारायण विलास नामक पुस्तक लिखा हुआ था, ठीक है। तो इस विरूपाक्ष के नाम पे देखिए एक विरूपाक्ष मंदिर का भी निर्माण किया गया था, जिसके जस्ट आपको आंगन में एक बहुत बड़ा हम्पी में ही रथ मंदिर भी देखने के लिए मिलेगा, रथ, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे रथ मंदिर नहीं है, मैंने रथ पत्थर की आकृति का रथ है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अष्ट दिग्गज, अष्ट दिग्गजों में देखिए पेडूना बहुत ही फेमस नाम है पेडूना। पेडूना को ही आंध्र कविता का पितामह कहा जाता था, ध्यान रखिएगा पेडूना को।
कालीकट प्रमुख इनके समय का बंदरगाह हुआ करता था और नंदी तिम में परिजात हरण की रचना की यहाँ पे, ठीक है, हरण की रचना की गई है, माने नंदी तिम ने यहाँ पे किया हुआ है। ननन्या ने, सब ये नाम है, ध्यान रखिएगा, उस समय के जो भी बुद्धिजीवी वर्ग लोग हैं। महाभारत का तेलुगु भाषा में अनुवाद इसने प्रारंभ किया हुआ था, लेकिन ये पूरा नहीं हो सका। वीरभद्र ने देखिए कालिदास रचित अभिज्ञान शकुंतलम का तेलुगु भाषा में अनुवाद किया। देखिए दक्षिण वाले भी कम नहीं है, सब उत्तर भारत में जो भी लिखा गया है उसको ले जाके लोग ट्रांसलेट कर रहा है। आगे चल के यही सब शुरू कर देगा, अंग्रेज सब भी आएगा तो अंग्रेज सब ट्रांसलेशन शुरू कर देगा, मुस्लिम लोग ऑलरेडी करना शुरू कर देगा। मुस्लिम लोग भी समझ रहे हैं ना, फारसी भाषा में जो भी संस्कृत की जो थी चीज़ें वो फारसी भाषा में देखेंगे दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत। आगे चल के मुगल काल वाला भी सब शासक आएगा तो सब फारसी भाषा में करवाएगा। हरिहर के सिक्कों पे देखिए वराह सिक्कों पर, माने वराह मतलब सोने के सिक्कों पर वरुण एवं गरुड़ की आकृति का भी अंकन मिलता है। इसके साथ साथ सदाशिव राय के सिक्कों पर, ये वही सदाशिव राय है, ठीक है, जिसका आप कह सकते हैं कि संरक्षक के रूप में जो राम राय हुआ करता था, जिसके समय तालीकोटा का युद्ध हुआ था, ठीक है, समझना है आपको। तो सदाशिव राय के सिक्कों पर लक्ष्मी नारायण की आकृतियों का वर्णन है। तुलु वंश के सिक्कों पर देखेंगे तो बैल, गरुड़ हो गया, उमा, महेश्वर, वेंकटेश और बालकृष्ण की आकृतियों का चित्र दिखाई देगा। सबसे अधिक जो निर्यात किया जाता था विजयनगर से, देखिए काली मिर्च, ठीक है, यवन प्रिय जिसको बोला जाता था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यूरोप में जाने वाली वस्तु है काली मिर्च। इसके साथ साथ सबसे अधिक जो आयात किया जाता था घोड़ा, यूरोप से हो गया, अरब देशों से बहुत जो अच्छी अच्छी नस्ल के जो घोड़े यहाँ पे प्राप्त किया जाता था। दास प्रथा देखा जाए तो यहाँ पे दास प्रथा भी मौजूद थी यहाँ पे, ठीक है। दास दासियों के क्रय विक्रय की प्रथा को यहाँ पे, ठीक है, वेश वेग बोला जाता था। बहुत इंपॉर्टेंट शब्दावली है, ध्यान रखिएगा, वेश वेग, ठीक है। कुल मिला के देखिए यही था विजयनगर साम्राज्य। हम लोगों ने पूरी तरीके से, अब यकीन मानिए इससे बाहर नहीं जाएगा, पूरा पूरा डीपली मैंने आप लोगों को विजयनगर साम्राज्य का हर एक चीज़, चाहे शासक हो गया, प्रशासन हो गया, हर एक चीज़ को मैंने बहुत आप लोगों को डीपली स्टडी करवा दिया है। कहीं से कोई समस्या नहीं होगी। अपना फीडबैक देते रहे, कमेंट करते रहें एंड शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching. जय हिंद।